नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में नई वैकेंसी के बारे में जानकारी बताना चाहेंगे। मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश पावर जनरेटिंग कम्पनी लिमिटेड द्वारा कुछ विभिन्न पदों पर वैकेंसी निकाली गई है। इससे संबंधित पूरी जानकारी यहाँ पे हम बताना चाहेंगे। इसमें जो है आयु सीमा क्या होगी, फॉर्म भरने की जो फीस होगी वो क्या होगी और कौन-कौन सी पोस्टों पर आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे जो कैरियर का ऑप्शन है हम इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे सामने जो Notification है वो आ जाता है। अब हम इस पीडीएफ को ओपन करते हैं, इसके बाद यहाँ पे थोड़ी सी जानकारी देख लेते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं 4 मार्च 2024 को यहाँ पे Notification जारी हुआ है, जो कि मध्य प्रदेश पावर जनरेटिंग कम्पनी लिमिटेड में सहायक अभियंता उत्पादन के पद पर यहाँ पे सीधी भर्ती करी जा रही है, जो कि रेगुलर यानी आपका जो परमानेंट भर्ती है उसके लिए यहाँ पे विज्ञापन जारी हुआ है, जिसके आवेदन आप MP ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से कर सकते हैं। अब आप इसमें कौन-कौन सी पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं, शैक्षणिक योग्यता क्या होगी और यहाँ पे टोटल कितनी वैकेंसी रखी गई है, तो यहाँ पे हम नीचे चलते हैं और जानकारी देख लेते हैं। सहायक अभियंता उत्पादक के लिए जो यहाँ पे वैकेंसी दी गई है, इसमें सबसे पहले सहायक अभियंता मैकेनिकल पदों की वैकेंसी है, इलेक्ट्रिकल पदों की वैकेंसी है और यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स पदों की वैकेंसी है। सभी पद जो है नियमित हैं और नियमित पदों के लिए यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है। इसमें टोटल 42 पदों पर वैकेंसी आई हुई है। अब यहाँ पे आयु सीमा और फीस से संबंधित जानकारी बताना चाहेंगे कि कितना आपको आवेदन करने का शुल्क यहाँ पे लगेगा। तो यहाँ पे हम थोड़ा नीचे चलते हैं, आपको विस्तृत विस्तार से जानकारी बता दें। इसका जो ऑनलाइन फॉर्म भरने के बाद ऑनलाइन एग्जाम होगा, इसके बाद आपका मेरिट बेस पर यहाँ पे सिलेक्शन रखा जाएगा। अब फीस भर फॉर्म भरने के लिए जो फीस यहाँ पे लगने वाली है समस्त उम्मीदवारों के लिए, जो जनरल कैटेगरी से हैं उनको बारह सौ रुपये का शुल्क भुगतान करना है और जो मध्य प्रदेश के मूल निवासी S C, S T, O B C और विकलांग कैटेगरी के जो आवेदक हैं उनके लिए छः सौ रुपये का शुल्क भुगतान यहाँ पे करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इनकी जानकारी यहाँ पे दी गई है। अब इसके बाद यहाँ पे जो आपका जो ये शुल्क है वो नॉन रिफंडेबल है, यानी किसी भी स्थिति में ये जो शुल्क है आपका वापस नहीं होगा। इसका जो पेमेंट है आप MP ऑनलाइन के उसके माध्यम से, net banking, credit card, debit card के माध्यम से आदि यहाँ पे कर सकते हैं। अब यहाँ पे फॉर्म कब से कब तक भरे जाएंगे और डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लगेंगे, तो यहाँ पे आपके जो समस्त डॉक्यूमेंट हैं जिसमें कक्षा 10वीं की मार्कशीट, मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं तो मध्य प्रदेश का निवास प्रमाण पत्र, अगर S C, S T, O B C category से हैं तो जाति प्रमाण पत्र, इसके बाद अगर आपके पास कोई आय प्रमाण पत्र है तो आय प्रमाण पत्र यहाँ लगेगा, विकलांग कैटेगरी से है तो विकलांग प्रमाण पत्र लगेगा, आपका एक फोटो, सिग्नेचर और जो अभी विभिन्न आपके दस्तावेज हैं योग्यता संबंधी वो यहाँ पे आपको लगने वाले हैं। अब यहाँ पे आवेदन कब से कब तक होंगे, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ऑनलाइन आवेदन की जो प्रक्रिया है वो 6/3/2024 से प्रारंभ होगी और 31/3/2024 तक चलेगी। तो 6 मार्च 2024 से 31 मार्च 2024 के बीच में आप अपना ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, जो कि आप MP ऑनलाइन के पोर्टल से कर पाएंगे, जिसकी लिंक यहाँ पे दी गई है। तो आप इस वेबसाइट पर जाकर अपना आवेदन कर सकते हैं। आयु सीमा की बात करें तो इसमें आयु सीमा 21 से 40 वर्ष के बीच में आयु सीमा रखी गई है। जो अभ्यर्थी 21 वर्ष पूर्ण कर चुके हों और 40 वर्ष की आयु अभी कंप्लीट ना की हो, वो यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। एस सी एस टी के लिए यहाँ पे जो है कुछ एज में रिलेशन दिया गया है। साथ ही यहाँ पे आपका जो क्वालिफिकेशन है मैकेनिकल पदों के लिए, तो यहाँ पे आपके पास जो है बीई बीटेक आदि का जो डिप्लोमा, बीई बीटेक की जो डिग्री है आपकी, वो यहाँ पे आपकी मैकेनिकल इंजीनियर से होगी, तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। अगर इलेक्ट्रिकल से आपने जो है बीई बीटेक की डिग्री की है तो आप यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। इसके बाद ही यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक, इलेक्ट्रॉनिक्स से संबंधित जो आपने डिग्री की है, जिसमें आपने इंजीनियरिंग या बी बी टेक किया है, वो अभ्यर्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसमें यानी आपका जो क्वालिफिकेशन है वो बी बी टेक वाले जो अभ्यर्थी हैं वो यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। आप देख सकते हैं एज लिमिट के लिए यहाँ पे कम से कम 21 वर्ष और अधिक यहाँ पे जनरल कैटेगरी के लिए 40 वर्ष, महिला उम्मीदवारों के लिए 45 वर्ष की आयु सीमा यहाँ पर रखी गई है। इसके बाद जो एस सी एस टी और जो अन्य कैटेगरी के छात्र हैं या जो आवेदक हैं उन्हें 45 वर्ष तक एज यहाँ पर रखी गई है, तो आप जो है इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो अगर आपके पास क्वालिफिकेशन है तो आप इस वैकेंसी में आवेदन कर सकते हैं, जो कि आप Mp ऑनलाइन के माध्यम से कर सकते हैं या डायरेक्ट आपको इसी वेबसाइट पर यहाँ पे लिंक मिल जाएगा, इस पर आकर भी आप आवेदन कर सकते हैं। और कोई जानकारी लेना चाहते हो तो कमेंट कर सकते हैं, कमेंट के माध्यम से हेल्प करने का पूरा प्रयास करेंगे। जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।